Hello friends, welcome to my new video. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग ms paint के Ctrl+A से लेकर Ctrl+Z तक के ऑलमोस्ट इंपॉर्टेंट Shortcut Keys का प्रैक्टिकली यूज करना सीख, जो कि हर यूजर को पता होना चाहिए। तो अब चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप अभी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को दबा दीजिएगा, ताकि फ्रेंड्स हमारे द्वारा अपलोड किए गए लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके। Let's start the video. तो फ्रेंड्स, इसमें फर्स्ट शॉर्टकट की जाता है Ctrl+A, जिसके द्वारा फ्रेंड्स ऑल सेलेक्ट किया जाता है। जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए मैं देखिए इस पेज पर कुछ वर्क कर देता हूँ। जैसे फ्रेंड्स इसमें देखिए मैं तीन शेप को क्रिएट कर दिया हूँ। एंड फ्रेंड्स अब मुझे तीनों शेप को एक साथ सेलेक्ट करना है, तो क्या करना पड़ेगा? तो फ्रेंड्स हमें कीबोर्ड से Ctrl+A की को एक साथ प्रेस करना है। एंड then देखिए फ्रेंड्स अब हमारा ये ऑल सेलेक्ट हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स इसको हम एक साथ पूरे पेज को एक साथ मूव करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको Ctrl+A shortcut keys का यूज करना आ गया होगा। And friends next shortcut keys है Ctrl+B। फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज़ के द्वारा सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को बोल्ड किया जाता है। जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए मैं इस पर कुछ टेक्स्ट को लिख देता हूँ, तो फ्रेंड्स लिखे गए टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर मान लीजिए मैं देखिए कुछ टेक्स्ट को लिख देता हूँ। एंड फ्रेंड्स इसको यहाँ से सेलेक्ट करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए बोल्ड का ऑप्शन आ गया, या यहाँ हम फ्रेंड्स बोल्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसको बोल्ड कर सकते हैं, या फिर फ्रेंड्स देखिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ बी की को प्रेस कर रहे हैं तो भी देखिए फ्रेंड्स हमारा बोल्ड वाला ऑप्शन हाईलाइट हो जा रहा है, यानी हमारा सेलेक्ट किया गया टेक्स्ट देखिए बोल्ड हो रहा है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार आप सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है Ctrl+C। फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज के द्वारा सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स इसके लिए हमें क्या करना है, हमें टेक्स्ट को सेलेक्ट करना, जिस भी टेक्स्ट को कॉपी करना होगा। तो फ्रेंड्स देखिए मैं इस टेक्स्ट को हमें कॉपी करना, तो हम इसको सेलेक्ट कर लिए हैं। एंड फ्रेंड्स अब हमें कीबोर्ड से Ctrl+C की को एक साथ प्रेस करना। तो फ्रेंड्स देखिए अब हम Ctrl+C की को एक साथ प्रेस कर दिए हैं। एंड अब हमारा ये टेक्स्ट जो है कॉपी हो चुका है। अब हम इसको पेस्ट करके देख लेते हैं कि कॉपी हुआ है या नहीं। तो फ्रेंड्स हमें कीबोर्ड से Ctrl+V की को प्रेस करेंगे तो फ्रेंड्स देखिए हमारा सेलेक्ट किया गया जो टेक्स्ट जो हम कॉपी किए थे वो देखिए फ्रेंड्स अब पेस्ट हो रहा है। तो इस प्रकार आप सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को कॉपी करके उसे पेस्ट कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट किया जाता है Ctrl+E। फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज़ के द्वारा हमारे फ्रेंड्स ms paint के अंदर ओपन किए गए पिक्चर की फ्रेंड्स प्रॉपर्टीज़ को चेक करने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स इसके लिए हमें क्या करना है, कीबोर्ड से Ctrl+E की को एक साथ प्रेस करेंगे। देन देखिए फ्रेंड्स इमेज प्रॉपर्टीज़ का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ। इसमें देखिए फ्रेंड्स इमेज से रिलेटेड अनेक ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें देखिए फ्रेंड्स लास्ट सेव दिखाया जा रहा है कि मतलब ये जो फ्रेंड्स फाइल एट्रीब्यूट्स है उसका लास्ट सेव्ड कब हुआ था। एंड फ्रेंड्स देखिए साइज ऑन डिस्क दिया गया है। एंड यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स इसका साइज दिया गया है, पिक्सल में देखिए दिया गया है, इसका विड्थ कितना है एंड हाइट कितना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इसका हाइट एंड विड्थ इमेज का दिया गया है, इसको आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं अपनी इच्छा के अनुसार। आपको जितना यहाँ से चाहिए उसको वहाँ यहाँ पर सेट करने के बाद ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स देखिए हमारी इमेज का साइज चेंज हो गया है।
एंड फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस जी। फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज़ के द्वारा शो और हाइड ग्रिड लाइन को करने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स हम इसके द्वारा ग्रिड लाइन को शो और हाइड कर सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ जी की को प्रेस करेंगे तो हमारे देखिए पेज के ऊपर एक ग्रिड लाइन लग गया है। फ्रेंड्स इसको यहाँ से हमें अगर इसे हाइड करना है तो फिर से कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस जी की को प्रेस करेंगे तो देखिए हमारा ग्रिड लाइन यहाँ से हाइड हो गया है। एंड फ्रेंड्स इसको अगर हम यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए मेनू के द्वारा इसको शो और हाइड कर सकते हैं ग्रिड लाइन को, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ व्यू वाले मेनू में जाना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमारा ग्रिड लाइन का ऑप्शन दिया गया, यहाँ से भी हम फ्रेंड्स ग्रिड लाइन को लगा सकते हैं। अगर शो करना होगा तो यहाँ पर इस पर टिक कर देंगे तो देखिए ग्रिड लाइन लग गया है। एंड अगर इसको यहाँ से हाइड करना है तो अनटिक कर देंगे तो देखिए हमारा ग्रिड लाइन यहाँ से हट गया है। तो इस प्रकार आप यहाँ से फ्रेंड्स ग्रिड लाइन को अपने पेज के ऊपर लगा सकते हैं। एंड फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस आई। फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज के द्वारा सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को इटैलिक यानी तिरछा करने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स मैं इसमें फिर से कुछ टेक्स्ट को लिख देता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए टेक्स्ट को लिखने के बाद अगर इसको हमें इटैलिक करना है तो इसको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। एंड फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इटैलिक का ऑप्शन आ गया है। यहाँ से फ्रेंड्स हम इस ऑप्शन पर क्लिक करके सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को इटैलिक कर सकते हैं, या फिर फ्रेंड्स कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस आई की को देखिए हम जब प्रेस कर रहे हैं तो फ्रेंड्स देखिए हमारा सेलेक्ट किया गया टेक्स्ट इटैलिक हो रहा है। तो इस प्रकार आप फ्रेंड्स इटैलिक ऑप्शन का यूज कर सकते हैं या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस आई की को प्रेस करके इटैलिक का यूज कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस एन। फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज के उधर न्यू ब्लैंक पेज को ओपन करने के लिए किया जाता है। जैसे फ्रेंड्स देखिए हम यहाँ पर ms paint के अंदर कुछ वर्क कर दिए हैं, तो फ्रेंड्स अगर हमें न्यू ब्लैंक पेज चाहिए तो हमें क्या करना होगा, तो फ्रेंड्स हमें क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एन की को प्रेस करना है तो हमारा न्यू ब्लैंक पेज आ जाएगा। या फिर फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमारा फाइल का ऑप्शन दिया गया, यहाँ पर फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से फ्रेंड्स न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करके कर सकते हैं। देखिए न्यू वाले ऑप्शन पर मैं पॉइंटर को ले गया हूँ, तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इसका shortcut keys control plus N यहाँ पर देखिए अभी शो हो रहा था। तो फ्रेंड्स हम शॉर्टकट कीज़ के द्वारा ही करके देख लेते हैं। तो क्या करना है, हमें कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एन की को प्रेस करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए कह रहा है do you want to save change to, मतलब ये जो आप इसमें वर्क किए हैं इसको सेव करना चाहते हैं या फिर नहीं। तो फ्रेंड्स हमें सेव नहीं करना तो डोंट सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स हमारा देखिए न्यू ब्लैंक पेज आ गया। अब देखिए फ्रेंड्स जो हम वर्क किए थे वो देखिए यहाँ से रिमूव हो गया एंड देखिए न्यू पेज आ गया है। तो फ्रेंड्स देखिए वीडियो लंबा हो जाए तो उसके लिए परेशान मत होइएगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये जो शॉर्टकट कीज होते हैं ये फ्रेंड्स Ctrl+A से जेड तक जाने में कुछ टाइम लगेगा। तो फ्रेंड्स बोर होने की ज़रूरत नहीं है, इसको आप वीडियो को पूरा एंजॉय करिए ताकि फ्रेंड्स आपको ms paint के अंदर जो भी शॉर्टकट कीज बताया जाए वो आपको एकदम समझ में आ जाए। अगर फ्रेंड्स आपको कहीं भी कोई भी डाउट होगा तो आप उसको कमेंट में पूछ लीजिएगा, फ्रेंड्स आपको उसका सोल्यूशन मैं पर्सनली दे दूंगा।
तो फ्रेंड्स देखिए, अभी तक अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स अब चलिए नेक्स्ट Shortcut Keys को जानते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट Shortcut Keys होता है कंट्रोल प्लस ओ। फ्रेंड्स इस Shortcut Keys के द्वारा किसी सेव किए गए फाइल या इमेज को ओपन करने के लिए किया जाता है। जैसे फ्रेंड्स हमें मान लीजिए ms paint के अंदर किसी भी सेव किए गए डॉक्यूमेंट को ओपन करना है तो फ्रेंड्स हम कंट्रोल प्लस ओ की को प्रेस करके यहाँ पर ओपन कर सकते हैं, या फिर यहाँ फ्रेंड्स फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए ओपन का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ से फ्रेंड्स ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके हम ms paint के अंदर कोई भी सेव किए गए डॉक्यूमेंट या इमेज को फ्रेंड्स ओपन कर सकते हैं ms paint को। तो फ्रेंड्स यहाँ से हम ओपन नहीं करेंगे, Shortcut Keys के द्वारा ही ओपन करके देखेंगे। तो फ्रेंड्स हमें क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ओ की को प्रेस करेंगे तो फ्रेंड्स हमारा देखिए ओपन का डायलॉग बॉक्स फिर से ओपन हो गया है। एंड फ्रेंड्स अब यहाँ पर देखिए हमें किसी भी जिस भी इमेज को ओपन करना होगा ms paint के अंदर उसको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। तो फ्रेंड्स आपको जो भी इमेज जहाँ पर आप अपने लोकेशन में सेव किए रहेंगे उसको वहाँ से जाएंगे एंड वहाँ से फ्रेंड्स उसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सेलेक्ट करने के बाद ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स देखिए वो इमेज जो था वो देखिए ms paint के अंदर ओपन हो गया है। इस प्रकार आप फ्रेंड्स ms paint के अंदर किसी भी इमेज को ओपन कर सकते हैं, चाहे जो इमेज हो, बस आपको उसके लोकेशन पर जाना है, वहाँ से सेलेक्ट करना है एंड then open open वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स आपका सेव किया गया इमेज ms paint के अंदर फिर से ओपन हो जाएगा। एंड फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस पी। फ्रेंड्स इस Shortcut Keys के द्वारा ms paint के अंदर आप जो भी वर्क किए रहेंगे उसको प्रिंट करने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स अभी हमारे सिस्टम में कोई प्रिंटर नहीं लगा है तो हम प्रिंट तो नहीं कर सकते, लेकिन आपको प्रिंट करने के तरीकों को बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमें क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस पी की को एक साथ प्रेस करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए प्रिंट से प्रिंट का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए अनेक ऑप्शन दिए गए हैं प्रिंट करने से रिलेटेड। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए सेलेक्ट प्रिंटर का ऑप्शन दिया गया, यहाँ से आप प्रिंटर को सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी जिस प्रकार का आपका प्रिंटर होगा। तो फ्रेंड्स आप यहाँ से प्रिंटर को सेलेक्ट करेंगे। एंड फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए पेज रेंज दिया गया है, यहाँ से फ्रेंड्स आप पेज के रेंज को सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ कॉपीज़ दिया गया है, यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होता है कि आपको कितनी कॉपीज चाहिए। तो यहाँ से आपको जितना भी कॉपी चाहिए एक साथ दस बीस पचास सौ, आप यहाँ से उसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जितना भी आपको पेज चाहिए उतना यहाँ पर टाइप करने के बाद प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स आपका जो प्रिंट का ऑप्शन है वो फ्रेंड्स मतलब जो आप इसमें वर्क किए रहेंगे वो आपके फ्रेंड्स प्रिंटर के माध्यम से प्रिंट हो जाए। एंड फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस आर. फ्रेंड्स इस Shortcut Keys के द्वारा रूलर को शो और हाइड करने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स हमें क्या करना, हमारे पेज पर देखिए भी कोई रूलर नहीं लगा है, तो हमें क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस आर की को एक साथ प्रेस करेंगे तो फ्रेंड्स हमारा देखिए जो रूलर है पेज के फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर ऊपर देखिए लग गया है। तो इस प्रकार आप यहाँ से रूलर को शो और हाइड कर सकते हैं। एंड इसको अगर यहाँ से रिमूव करना तो फिर से कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस आर की को प्रेस करेंगे तो देखिए रूलर यहाँ से रिमूव हो गया है।
एंड फ्रेंड्स अगर इसको और भी एक तरीके से रूलर को शो और हाइड कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स व्यू वाले मेनू में जाना है एंड यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए रूलर का ऑप्शन दिया गया। यहाँ से अगर इस पर टिक कर देंगे तो देखिए फ्रेंड्स हमारा रूलर पेज पर क्रिएट हो गया है। एंड यहाँ से अगर इसको रूलर को रिमूव करना है तो फ्रेंड्स यहाँ से अनटिक कर देंगे तो हमारा रूलर जो है वो रिमूव हो जाएगा। बट हम फ्रेंड्स पेज पर रूलर को रहने देते हैं। एंड फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस एस। फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज़ के द्वारा आप जो भी ms paint के अंदर वर्क किए रहेंगे उसको फ्रेंड्स सेव करने के लिए किया जाता है। जैसे फ्रेंड्स देखिए मैं ms paint के अंदर ये जो दोनों सेव बनाया हूँ इसको मान लीजिए मुझे सेव करना है तो फ्रेंड्स हमें कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एस की को प्रेस करना है, या फिर फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए फाइल का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सेव का ऑप्शन दिया गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सेव का शॉर्टकट कीज़ भी हाईलाइट हुआ था कंट्रोल प्लस एस। तो फ्रेंड्स हम शॉर्टकट कीज़ के द्वारा ही इसको सेव करना सीखते हैं। तो फ्रेंड्स हमें क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एस की को प्रेस करेंगे तो फ्रेंड्स देखिए सेव एज का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ। अब फ्रेंड्स हमें देखिए यहाँ पर पेज की लोकेशन को सेलेक्ट करना कि मतलब हमारा जो ये फाइल है वो कहाँ पर सेव होगा। तो फ्रेंड्स मान लीजिए मुझे इसे डेस्कटॉप पर सेव करना है तो फ्रेंड्स हम यहाँ से डेस्कटॉप पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नीचे फाइल नेम का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें जो भी फाइल नेम देना होगा उसको यहाँ पर हम टाइप कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स फाइल नेम देने के बाद यहाँ पर देखिए सेव एज टाइप का ऑप्शन दिया गया। इसमें फ्रेंड्स इसके फॉर्मेट को सेलेक्ट करना होता है कि ये किस फॉर्मेट में सेव करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर उसके फॉर्मेट को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे फ्रेंड्स सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब हमारा ये जो फ्रेंड्स ये जो हमारा पेज है वो फ्रेंड्स डेस्कटॉप पर सेव हो गया है। तो फ्रेंड्स अब हम इसको चलकर डेस्कटॉप पर देख लेते हैं सेव हुआ है या नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए डेस्कटॉप पर हमारा सेव हो गया है। तो इस प्रकार आप ms paint के अंदर किसी भी तैयार किए गए डॉक्यूमेंट को जहाँ पर भी आप चाहते हैं वहाँ पर उसको सेव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस you. Friends इस शॉर्टकट कीज़ के द्वारा सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन करने के लिए किया जाता है। जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए मैं इस पर कुछ टेक्स्ट को टाइप कर देता हूं, तो फ्रेंड्स टेक्स्ट को टाइप करने के बाद हमें इसको सेलेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए अंडरलाइन का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर फ्रेंड्स अंडरलाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसके नीचे अंडरलाइन कर सकते हैं, या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस you की को प्रेस करके सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन कर सकते हैं। तो देखिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस you की को प्रेस कर रहे हैं तो फ्रेंड्स हमारा देखिए सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन हो रहा है। एंड फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस वी. फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज़ के द्वारा कॉपी या कट किए गए टेक्स्ट को पेस्ट करने के लिए किया जाता है। जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए मैं इतना टेक्स्ट जो है उसको फ्रेंड्स यहाँ से कॉपी कर लिया हूँ एंड अभी अगर मान लीजिए इसे मुझे पेस्ट करना है तो कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस वी की को प्रेस करेंगे तो फ्रेंड्स देखिए पेस्ट हो रहा है। एंड फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस डब्ल्यू। फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज़ के द्वारा पेज को रिसाइज करने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स हमें क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस डब्ल्यू की को एक साथ प्रेस करना। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए यहाँ पर देखिए रिसाइज एंड स्क्यू का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है। इसमें फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं आपका, यहाँ पर देखिए हॉरिजॉन्टल में कितना है एंड फ्रेंड्स देखिए वर्टिकल में कितना है। इस प्रकार आप यहाँ से फ्रेंड्स पेज के रिसाइज एंड स्क्यू को सेट कर सकते हैं। एंड सेट करने के बाद ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स आपका जो फ्रेंड्स आप यहाँ से रिसाइज किए रहेंगे वो फ्रेंड्स यहाँ पर पेज के ऊपर इफेक्ट क्रिएट हो जाएगा। एंड फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस एक्स। फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज़ के द्वारा सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को कट करने के लिए किया जाता है। जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए मैं यहाँ पर देखिए कुछ टेक्स्ट को टाइप कर देता हूँ एंड फ्रेंड्स अब इसे मुझे मान लीजिए अब तक तो मैं कॉपी करके ही देखा हूँ एंड अगर मुझे इस टेक्स्ट को कट करना तो इसको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा एंड कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एक्स की को प्रेस करेंगे तो देखिए हमारा सेलेक्ट किया गया टेक्स्ट कट हो गया है। एंड अब इसको मुझे मान लीजिए पेस्ट करना है तो कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस वी की को प्रेस करेंगे तो देखिए हमारा कट किया गया टेक्स्ट पेस्ट हो रहा है। तो इस प्रकार आप कट किए गए टेक्स्ट को पेस्ट कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स इसमें नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस जेड। फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज़ के द्वारा गो टू बैकवर्ड यानी बैक साइड जाने के लिए किया जाता है। जैसे इसमें जो जो वर्क किए हैं उसको अगर बैक साइड में रिमूव करना है तो हमें कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस जेड की को प्रेस करते जाएंगे तो देखिए हम जैसे जैसे वर्क किए थे वैसे वैसे देखिए फ्रेंड्स बैकवर्ड हो रहा है, यानी हम बैक साइड में जा रहे हैं। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट शॉर्टकट की जाता है कंट्रोल प्लस वाई। फ्रेंड्स इस शॉर्टकट कीज़ के द्वारा गो टू फॉरवर्ड यानी जो जो वर्क हम बैकवर्ड में साइड में किए थे उसको फॉरवर्ड अगर करना है तो हमें कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस वाई की को प्रेस करेंगे तो देखिए जैसे जैसे वर्क हम देखिए बैकवर्ड किए थे वैसे वैसे देखिए फॉरवर्ड हो रहा है। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको Ctrl+A से लेकर Ctrl+Z तक जो भी शॉर्टकट कीज़ का मैंने प्रैक्टिकली यूज करना बताया हूँ वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर फ्रेंड्स आपको कहीं भी कोई भी डाउट है तो आप उसको तुरंत कमेंट में पूछिएगा, आपको उसका सोल्यूशन तुरंत मिलेगा। फ्रेंड्स आपको अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दीजिएगा ताकि फ्रेंड्स हमारे द्वारा अपलोड किए गए लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके।